हेलो फ्रेंट्स मैं सुरज दूबे और आप लोगों को स्वागत बता हूं अपने यूट्व चैनल रेने एजिकेसर में तो फ्रेंट्स आज के विडियो में आप लोगों को मैं बताऊंगा यहां पे आप लोग देख रहे हैं कि आज का जो सेशन रहेगा वो क्या रहेगा फ की Khanhs की authentic के माध्यम से इसमें जो पोस्षिंस रहेगा इंपॉड रहेगा जितने Grammy सहाँ tarafize आप выпॉपड़ाया जाएगा यहाँ प्रेंट्स आप लोग देख रहे हैं कि अध्याय क्या है नौ है यानि कि आप 10th class में जब देखिएगा mathematics का question क्या friends तो आप लोग math का जब आप लोग questions देखिएगा exercise क्या है friends आप लोग को exercise यहाँ पर आप लोग देख रहें friends कितना है तो 9 है 9 में क्या है आप लोग यहाँ देख रहे हैं कि तिर्कुर्मीति के कुछ अनुपर्यूग क्या है तिर्कुर्मीति के कुछ अनुपर्यूग तिर्कुर्मीति को हम कैसे अनुपर्यूग उसका ग्याद करते हैं उसके बारे में यहाँ पर हम आप लोग को बताएंगे तो सबसे पहले यहां पर हम इसका इंट्रोडॉक्शन जान लेते हैं कि तिरकुणमीती की अनुपर्योग क्या होता है तो फ्रेंड्स आईए यहां पर हम देखते हैं तो सबसे पहले यहां पर इसके बारे में आप लोग पढ़िए का टाइम वेस्टिंग होगा बट यहां पर हम कुछ आप लोग को most important point के बारे में आप लोग को बता देता हूं फ्रेंड्स यहां पर आप लोग देख रहे हैं क्या लिखा हुआ है तिरकुणमीती के परियोग यहां पर देखते हैं यहां पर देखते हैं फ्रेंड्स खश्ट जो लिखा हुआ है पॉइंट किसी बस्तू उची इमारत यानि के बिल्डिंग या मिनार या टावर की उच्चाई ग्यात करने में इसका क्या किया जाता है परियोग किया जाता है नेक्स्ट जो point यहाँ पर देखनें किसी नदी या समूंदर की चोड़ाई ग्याद करने में क्या किया जाता है यहाँ पर ट्रिजबल मिट्टी का परयुग की आजाता है और नेक्स्ट जो point आप देख रहे हैं यहाँ पर कि प्रिथिवी से ग्रहो प्लेनेट्स और तारो अश्टार की दूरी प्रिथिवी से जो ग्रह है ग्रह का दूरी और क्या है अश्टार का दूरी ग्याद करने में इसको क्या किया जाता है आप लोगो को क्या किया जाता है तो तिरकुरमिती के इवची किया जाता है देख रहे हैं यहाँ पे मांचीत्र मैप बनाने और अक्छांस और देशांतर क्या यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि लेटिट्यूड एंड लोगिट्यूड ग्याद करने में अक्छांस और देशांतर को ग्याद करने में इसका क्या किया जाता है तो परियोग किया जात नेक्स्ट क्या हैatura तो देख रहरें किसी उर्ती चीच की किसी विन्दू से दूरी की उचयाई आकास में कोई कोई विन्दू कुई बसॄर चिनिया या पक्षी कोई बhats iu raha यह उसकी दूरी और उसकी उचाय को ज्यायत करने में इसको क्या किया जाता है को यूज किया जाता है नेक्ट पॉइंट है कि इंजिनियरिंग और भावतिक बिग्यान इंजिनियरिंग और भावतिक बिग्यान में इनका क्या क्या जाता है तो आप लोग को परियोग किया जाता है तो फ्रेंट्स हम चलते हैं यहां पर देखते हैं कि कैसे कैसे इसमें कि ध्रिष्टी रेखा साइट लाइन से ये क्या होता है फ्रेंड्स कि प्रेचक की आंक से प्रेचक द्वरा देखी गई बस्तु को बींदु को मिलाने वाली ये क्या होता है रेखा होता है जिसे साइट लाइन कहा जाता है यहीं कि ध्रिष्टी रेखा कहा जाता है तो फ्रे होरिजेंटल लाइन क्या होता है यानि कि 36 रेखा क्या होता है यह बसत्य पर यहां देख रहे हैं और इसके उपर जो dot वाला लाइन देख रहे हैं इसको क्या का जाता है 36 रेखा का जाता है और यहां पर इसका क्या होता है परचाई होता है यानि कि प्रेरत्चक होता है इसको क्या बोला जाता है तो 36 रेखा है यानि कि इनको क्या बोला जाता है horizontal लाइन इंग्लिज में बोल बेएपा जाता है next point यहां पर हम देखते हैं है pencil क्या this point जो है फ्रेंट्स यहां पर क्या है आप लोग यहां पर देख रहे हैं नेक्स्ट जो पॉइंट है उनियन कोन कोंको इंगलीसल निक्ला उनियान क्या जाता है आता है Cleve त्रेंगल यानि कि उन्यक्ण कहा जता है इसका मतलब होता है धृत्व धिरिष्टि रिखा औhris 26 ऑर रेखा जो होता है उसे बना जमकि यह कह चाकीबघ्र से ऊपर होता है यहां पे आप लोग आकिर्ती ग pont台灣 ऑप लिक तो यहां यहां पर देख रहे हैं कि यह बनाया गया है यहां पर क्या ट्रेंगल बनाया गया है और यह वाला जो कौन होता है यह क्या होता है उन्नियन कौन होता है यह जो ठीटा आप लोग देख रहे हैं उन्नियन कौन इसको बोला जाता है आई यह फ्रेंट से यहां पर हम कुछे तो फ्रेंट से यहां पर आप लोग देख रहे हैं किया देख रहे हैं तो फ्रेंट से आईए यहां पर एक्जाम्पल के तौर पर एक कोशन को हम क्या करते हैं क्या करते हैं तो यहां पर हम एक कोशन को सोल्व करते हैं तो फ्रेंट से यहां पर आप लोग देख रहे हैं कोश कलकार 20 मीटर लंबी डोर पर क्या करके चड़ रहा है एक सरकस का कलकार है जो कि 20 मीटर लंबी डोर पर चड़ रहा है जो अच्छी तरह से क्या है जो अच्छी तरह से तनी हुई है और यहां पर कह रहा है कि भूमी पर सीधे भूमी पर सीधे लगे खंबे के सीखर से यह बंधा हुआ है और यहां आप लोग देख रहे कि यादि भूमी अस्तर के साथ दोर द्वारा बनाया गया कूण जो भूमी अस्तर के साथ उसका दोर द्वारा बनाया गया कूण है friends तो क्या है तो जो कूण है यहाँ पर एक मिन प्रिंट से तो थोड़ा से टेकनिकल इसू आया तो इसके लिए मैं हमाँ चाहूंगा तो यहां पे आप लोग देख रहें फ्रेंट से क्या कोश्चन्स है कोश्चन्स आप लोगों को मैं समझाने का कोशिश कर रहा हूं कि 20 मीटर लंबी क्या है तो 20 मीटर थोड़ा साइज को छोटा कर लेता हूं तो फ्रेंट से आप देख रहें कि 20 मीटर लंबी एक डोर है जो अच्छी तरह से क्या है तनी हुई है जो भूमी पर सीधे लगे खंबे के सीखर से यह क्या है बंधा हुआ है भूमी अस्तर के साथ दोर दोरा बनाया गया जो कुण है जो दोर दोरा बनाया गया कुण है हो तो खंबे की क्या कर रहा है कि उस खंबे की उचाई को ग्याद करना है तो खंबे की उचाई को ग्याद करना है तो फ्रेंडी इसको मैं कैसे सलूशन करूझा सबसे पहले तो मैं यहाँ पर क्या करूझा इसका आप लोगों को चीत्र बनाएंगे क्या करेंगे इसका एक आप लोग को चीत्र बनाना है यह वला जो कुण दिया है फ्रेंज से यह वला जो कुण दिया है एक कितने डिगरी का है थर्टी डिगरी का एक कॉन दिया है आप लोग ए मान सकते हैं इसको क्या ए मान सकते हैं इसको भी मान सकते हैं और इसको सी मान सकते हैं इसका जो लंबाई है फ्रेंट्स वो बीस मीटर इसमें दिया गया है बनाया गया डोर द्वारा बनाया गया कॉन थर्टी डिगरी का है य यह बनाया गया जो कुण है वो क्या है 30 डिग्री का बनाया गया कुण है यहाँ पर इसको कौन सा कुण बोला जाता है तो उन्यन कुण बोला जाता है और इसका जो लंबाई है वो कितना एफरेंस तो 20 मिटर है तो हम सबसे पहले मानेंगे कि माने माना खंबे की उचाई माना कि खंबे के मुचाई क्या है friends तो एच मिटर है और जो डौर है वो डौर का लबाई कितना आफ इट इमिटर है और जो यह आप ठीटा कमाज जो दिया है क्या ठाटीडिग्री दिया है यह कौन सा तिर्भूज बन रहा कर रहा है तो यहां पर हम देखते हैं कि इसका सलूसन देखते हैं कि एक कोस्टन को हम कैसे सोल्व करेंगे तो फ्रेंट्स यहां पर उचाई बराबर एंच माल लिया डोर के लंबाई कितना दिया है 20 दिया है और ठीटा कमान यहां पर कितना दिया है तो ठीटा कमान 30 दिया है तो समकौन तिरभूज ABC में क्या है यहां पर आप लोगों को बनाया गया है कि समकौन तिरभूज बनाया गया है तो साइन ठीटा बराबर लंब बाटा में क्या होता है फ्रेंस तो लंब बाटा में करण होता है क्या होता है लंब बाटा में करण होता है ठीटा बराबर क्या होता है तो लंब बाटा में करण होता है ठीक ना कोश ठीटा बराबर क्या होता है लंब बाटा में करण तो लंब लंब इसका क्या ईए वाला एंच हो गया और करन कमान कितना दिया यहां पर आपकों देख रहे है कि 30 घृय्य जो ठीटा कमान होता है जो स्विकना होता है त्जफे क्या होता है विया है इसमें30 डिपर बांबर आप तो यहां पर क्या हो जाएगा उन्पोन में त्वहादआ और यहां पर क्या हो जायेगा? क्या हो जाएगा 2H बरावर क्या हो जाएगा 20 हो जाएगा 20 हो जाएगा 22 मेधिट के फुरू आप लों इसको मल्टिप्लाई करते हैं अब यहाँ पर एसका भाईलू क्या होगा तो 20 अपॉन में 2 जब इसको आप लों कट आते हैं कितना meter h का मान आजाएगा यह 10 meter आजाएगा तो खंबे के उचाई पूछ रहा था तो आपका right answer कितना हो जाएगा ताकि जितने स्टुडेंट बिहार बोर्ड क्या जितने अस्टुडेंट ऑर जो भी यहां पे आप लोग पढ़ाया जाएगा वह बोर्ड के एकोडिंग ही पढ़ाया जाएगा ठीक न फ्रेंड्स आप लोग जाएंगे एक्जाम देने तो यह सारी जो कोश्चन्स है आप लोग को वहाँ पर क्या करेगा मिलेगा आप लोग को देखने को ठीक न तो इसको आप लोग अच्छे से पढ़ें और नेक्स्ट कोश्चन्स आ है कि आंधी आने से एक पेंड तूट जाता है कोश्चन्स कर रहा है कोश्चन नोबर यहां पर टू है कि आंधी आने से एक पेंड तूट जाता है तूटा हुआ भाग इस तरह मूर जाता है कि पेंड का सिखर जमीन को छूने लगता है जब पेंड तूटता है तो उसका ज दिग्री का कौन बनाता है और पेण के पाद बिंदु की दूरी जहां पेण का सीखर जमीन को छूता है वो कितना मीटर है आठ मीटर है तो पेण की क्या करें उचाई को आप लोगो को फाइड आउट करना है तो सबसे पहले इसका हम सलुसन देखते हैं फ्रेंस आप लोगो स सलुसन के साथ ही आप लोगों को यहां पर लाया हूं ताकि मैं आप लोगों को यहां पर अच्छे तरीके से मैं आप लोगों को समझा सकें तो सबसे पहले हम इसको मानेंगे क्या सबसे पहले हम इसको मानेंगे कि माना पेण की उचाई बीसी चीतर में आप लोगों को बीस बिंदू A, यानि A से तूटकर जमीन पर बिंदू C पर आता है, तो वो जूकी हुई पेंड को दिखाई देता है, और यहाँ पे जो ठीटा का मान दिया है, वो कितना दिया है, तो आप लोग को दिखाई दे रहा है, जो ठीटा का मान दिया है, वो कितना दिया है, वो कितना दिया है फ्रेंट्स तो आप लोग देख रहे हैं आठ मीटर दिया है तो स्वमकून तिरभूज का यह क्या करेगा निर्माण करेगा तो आएए आएए आप लोग को इधर मैं बता रहा हूं तो फ्रेंड से आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि इसका निर्माण कैसे हो रहा है इसका चीतर कैसे बन रहा है तो फ्रेंड से यह आप लोग चीतर एक बार देख लीजे यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर क्या था पेंड हा यहां से पेंड गीरा है जब तूट कर उसका डाली गीरा पेंड का तो यह क्या है ऐसे हुआ जब पेंड उपर तक खाड़ था और यहां से एक अा हुआ ऐसे हाया तो यहां पर जो डिगरी बना वह जो उन्नेन कंड बना तो 30 टीगरी का बना और जो उसका लंबाई है जो तल की लंबाई है डी से सी तक की वाट मीटर है तो आप लोग को यहां से और यहां तक की उचाई आप लोग से पुछा जा रहा है क्या पुछा जा रहा है कि यहां से और यहां तक के आप लोग को हाईट क्या होगा यही करता है तो आई यहां फोल्ब करता हैं और होको समझाने का मैं कोसिस करता हूं तो आई देखते हैं यहां पर आप आप लोगों को चीत्र भी मैं बना देता हूं जैसे प्रेंट से यहां फे है यह पेंड है और इसका यह समतल बिंदू है और क्या हो रहा है कि पेंड टूट रहा है और आ करके यहां पर आप लोगों को बना रहा है है 30 डिगरी का कितना 30 डिगरी का इसका जो लंबाई दिया है वह आठ मीटर दिया है और जब टूटे गा तो उसका आधा भाग नीचे आएगा और उपर उपर जो भाग था वह नीचे आए गया तो यहां डॉट डॉट का चीन दे देता हूं तो आप लोगों को यहां से तो यहां तो यहां इस पीन हो गया फ्रेंस आपको क्या हूँ यहां पर कितनी डिटीकर दिगरी को आ दे रहा यहन तो यहां से यहां तकि आप लोगों क्या पूछ रहा है ? height पूछ रहा है यानि कि आप लोगों से उचाई उचाई पूछ रहा है कि यहां से यहां तकि उचाई क्या होगज Develop फाइए हम Questions में देखते हैं सबसे पहले हम देखेंगे कि 10 ठीटा 10 theta बराबर क्या हो जाय गया यह माल लिए ज़र B हो गया C हो गया तो A हो गया A A B upon me BC 10 theta बराबर लंब बटा में अधार A लंब हो गया A अधार हो गया तो 20 30 degree बराबर A B बटा में लंबाई इसका अधार कितना है 8 meter तो 8 हो गया 10 theta कमान आप लोग जानते हैं friends 10 theta होता है तो आप लोग को यहां तक समझ में आया होगा तो नेक्स्ट पॉइंट की और मुवन करते हैं तो यहां पे जब हम क्या करेंगे क्रोस मल्टिप्लाई करेंगे क्या करेंगे फ्रेंट तो क्रोस मल्टिप्लाई हम लोग यहां पर करेंगे तो जब क्रोस मल्टिप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा एबी बराबर यानि की यह बी यानि की अंडर रूट थीरी एबी इक्वल टू आप लोग वह क्या हो तो आधार का मान कामान निकल जाएगा तो आप लूग जानते हैं कि कॉस्ट हर्टी डिग्री बरागों कॉस्ट हर्टी डिग्री का जो मान होता है कितना होता है तो रूट थीरी अपॉन में टू होता है क्या होता है रूट थीरी अपॉन में टू होता है तो यहां पर आप लोगों को दिखाई दे रहा है यहां पर क्या करेंगे क्रोस मल्टिप नेपलाई करेंगे तो क्या जाए रूट 3 AC एक्वल टू 8 इंटू 2 यानि कि 16 हो जाएगा तो एसी बराबर क्या हो जाएगा फ्रेंट्स 16 अपॉन में रूट 3 मीटर हो जाएगा अब नेक्स्ट पॉइंट की वर मूवन करते हैं कि नेक्स्ट पॉइंट यहां पर क्या बोल र कि यहां पर आप लूग कितना आ गया है फ्रेंट्स क्या है यहां पर आप लोग को आइड करने पर क्या करेंगे कि पेंड कि लंबाई अपलोग कैसे ग्याद करेंगे जैसे ए पेंड था, ए इसका पेंड था, ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, तो इसको इसके साथ, यानि कि यहां से यहां तक तो दोनों को हम क्या करेंगे, यहां पर एड करेंगे, क्या करेंगे तो दोनों को हम यहां पर एड करेंगे, यानि कि यहां आप लोग जो देख रहे हैं, यहां जो देख रहे हैं कि AB AB का मन कितना है 1 अपन में क्या है 8 अपन में रूट 3 और AC का मन कितना है तो 16 अपन में रूट 3 जब इन दोनों का LCM लेंगे तो क्या हो जाएगा यहां पर 8 प्लस 16 अपन में रूट 3 तो जोड़ेंगे कितना हो गया 24 अपन में रूट 3 कर आए कि हर का परमी करन करने पर अधम सिंप्लिफिकेशन बहुत आसान है जो आ रहा है उसका क्या करना है आप लोगो को परमी करन परमी करन का मतलए कि हर में जो रूट 3 है वो ऊपर नीचे क्या करना है आप लोगो को गुणा कर लेना है जैसे ही आप लोगो गुणा करते हैं तो यहां पर क्या हो जाएगा 24 into root 3 root 3 root 3 root 3 क्या हो जाएगा friends तो आप लोग को 3 हो जाएगा एक खट जाएगा आप लोग का answer कितना जाएगा तो 8 root 3 meter is the right answer क्या हो जाएगा इसका पेण की जो चाहिए हो क्या हो जाएगा 8 into root 3 meter is the correct answer आप लोग को हो जाएगा अब next questions की और हम क्या करेंगे move on करेंगे friends तो next जो questions से आप लोग देख रहे हैं स्क्रीन को आप लोग थोड़ा जूम कर देता हूं question और questions को आप लोग को देख रहे हैं कि questions क्या कर रहा है तो फ्रेंट से यहां पर आप लोग देख रहे हैं कि questions number 3 है क्या है तो questions number यहां पर आप लोग को थड़ है question number 3 जो है friends यहां पर आप लोग को दिखाई दे रहा है कर आए कि एक ठिकदार क्या कर आए कि एक ठिकदार बच्चों को खिलने के लिए एक पार्क में जो फिसनल फिसनल का एक पटी होता है जैसे बच्चों को फिसनने वाला एक पटी बनाया गया है लगाना चाहती है जो पांच बरस से कम उम्रों के बच्चों के लिए वह एक ऐसी फिसनल पटी लगाना चाहती है जिसका सीखर 1.5 मीटर को उचाई पर हो और भूमी के साथ 30 डिगरी के क्या बनाता हुआ है कोण बना हुआ है यानि जो 30 डिगरी के कोण पर क्या है जुका हुआ है जबकि इससे अधिक उम्रों के बच्चों और आगे सवाल है जबकि इससे अधिक उम्रों के बच्चों के लिए 3 मीटर के उचाई पर तीन मीटर के उचाई पर एक अधिक ढहाल की फिसनल पर्टी बना न चाहती है तो जो भूमी के साथ कितना डिगरी साथ डिगरी के कोण बनाती है तो परते के इस्तिती में फिसनल पर्टी की लंबाई क्या होनी चाहिए है तो फ्रेंट से आई हम यहां पर चीट रहें बादे हम से कोशन को हम क्या करते हैं समझते हैं को और समझने के बात क्या करते हैं कोजंस को हम सोल्व करते हैं तो फ्रेंट से आप लोग देख रहे हैं यह पर तुअ यहां आप लोग है आप लोग को 90 डिगरी का और जो यह वहला कोण है कितना अप लोग को 30 डिगरी को आहिए कि इसका जाय दिया गया है 1.5екс ड दिया गया है जो savez है ऐसको भाज़र है ठीक है इसका जो दिया गया है चीतर मिल्डस है आप लोग देख रहे हैं हर इसका जो दिय गया है। है कुण वह कितना दिया गया है साथ डिगृ डिभी कितन दिया गया है और इसका जो उचाही है वह कितना थी जी तो आएए यहां पर हम क्वोश्चंस को checks करते हैं कि निरित को कैसे हम लोग s Gelfir करेंगे तो फिल से घस्ट अकिर्ति 10 मतलब हुआ कि जो सबसे पहले आपना देने बदेख रहें कि तो समकोर ची राभूज ये टीट गाल कि मैं और अंधे कृंब भाद आता है। तो यहाँ पे आप लोग देख रहा हैं कि यहाँ पे आप लोग देख रहा है हैं कि क्यों से हो गया। B हो गया A क्या हो गया C हो गया तो फ्रेंट सी A B अपन में क्या हो गया A C हो गया इसको करण बोला जाता है ठीक है इसको क्या बोला जाता है लम बोला जाता है और इसको क्या बोला जाता है तो अधार बोला जाता है इतना बात आप लोग को समझ में आया होगा तो फ्रेंट सी इसमें होता है इसका जो कूह दिया है एक 30 ऑध्यक्रफित कर दिया है तो although gods इए ठाने दिग्री क्या होता है और उसका मैंने क्या होता है ni तो होता है तो ही on the whole episode मैंने क्रोस मॉल्टिपलाई कर दिया तो AC बराबर कितना हो गया, 30 मीटर हो गया, यानि कि इसका जो आपनों को लंबाई दिया था, 1.5 तो 1.5 को 2 गिना आप करेंगे, तो कितना आ जाएगा, 30 मीटर आ जाएगा, तो यह छोटी फिसनल पट्टी की क्या है, लंबाई है, जो सबसे छोटा है, उसका यह क्या हो गया लंबाई निकल कर आ गया, तो फ्रेंड्स, अब हम क्या करते हैं, कि case number 2 को यहाँ पर देख लेते हैं, case number 2 यानि की आखिर्थी number 2, यहाँ पर आखिर्थी को हम क्या करते हैं, तो बना लेते हैं, इसका जो कून दिया है, यहाँ पर, वो 60 डिगरी का दिया है, और इसका जो झाल है कि छेखें 2 002 best आप लोग को समल में आया हो को तोesting वाइस त्रहिए आप लोग को करना माना कि पट्ट क्या है पी आर है इसकी लंबाई का विस एक तो साइं पी क्यू आर यानी की पी ओ गशाय-क्शी wolf बराबर तो पी क्यु elf पॉन में पीयार हो गये निकि लूंब बता में करन हो चैश तो आप लेज़ा मालून मेंral iPhone 50hl 60 zitten का मन कितना होता है य। एक घर सब्सक्राइब का मालन कितना होता है रूट एक मिरालगह उन्हें होता है 2121 22 2 2 3 अपोन में रूट 3 और यहां पे याँ पे गार स्सेक्स अपोन में रूट 3 जब हम क्या करेंगे इसको हम क्या करेंगे फिरंट्स इसको जब हम हर कपर में कर एंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि 6 इन्टु रूट थी अपॉन में 3 तीन दोना क्या हो गाया च्छे वो गया तो यहाँ पर क्या निकाल का एंस अपलोग को यहाँ पर रूट थी बात हमाद में पोलो समझ में को कि एक कैसे आया टर इघ्a कर अअ तक आप लोगों की फिश्व कि आप देख रहें कि बड़ी जो क्या पूछा जा रहा था इसका लंबाई अपक्रक्लाका है ट्य torment क Você यहां सब्सक्राइब है यहां प्रणार क्ला कर तो आप लोगो को यही क्या हो जाएगा आप लोगो को correct answer हो जाएगा कि इस स्तिति में फिश्मवपटी की लंबाई क्या होनी चाहिए तो क्या होनी चाहिए friends 2 into root theory is the correct answer अब एक और questions को हम देख लेते हैं friends इस्क्रीन पर आप लोग देख रहे हैं question number यहाँ पर फोर्थ है क्या है friends तो question number आप लोगो को फोर्थ दिखाई दे रहा है तो इसको हम देख लेते हैं यह जो question number क्या है आप लोगो को फोर्थ है पोर्थ है questions कर रहा है कि बूमी के एक बिंदू से जो मिनार के पाद बिंदू से 30 मीटर के दूरी पर है तो मिनार के सीखर का union कोण कितना है 30 degree है तो मिनार के उचाई आप लोगो को क्या करना है ग्याद करना है कि मिनार के उचाई क्या होगा क्या करना है friends तो आप लोगो मिनार के उचाई आप लोगो ग्याद करना है तो आईए हम यहाँ पर इसका solution देखते हैं तो फ्रेंट्स तो मानेंगे यहां पे कि माना की मिनार क्या है यह भी है मिनार की उचाई है यहनि की मिनार एबी की उचाई क्या मान लिया मैंने इच मान लिया और बिंदू सी मिनार के पाथ बिंदू बी की दूरी जो है वो कितना है ठटी है यहां से यहां की जो दूरी दिय तो 30 दिया है इतना बात आप रोगो समझ में आया होगा तो एक क्या बना रहा है समकूर तिर्भूज बना रहा है ABC समकूर तिर्भूज ABC में हम क्या करेंगे इसको देखेंगे तो क्या हम मानेंगे तैन ठीटा मानेंगे क्या मानेंगे टैन ठीटा यानि कि टैन ठीटा ठीटा का बहुत क्या है यहां पर तो 30 डिग्री तो टैन 30 डिग्री का जो मान होता है वोन अपन में क्या होता है यहां तक आप बोकु समझ में आया होगा तब यहां पर हम क्या करेंगे इसको तिरियक मल्टिप्लाई करेंगे जब तिरियक मल्टिप्लाई करेंगे तो क्या आएगा रूट थीरी एच इकवल टू ठाटी एच बराबर क्या होजाएगा ठाटी अपोन में क्या होजाएगा रूट थीरी अब यहां पर हम क्या कर सकते हैं फ्रेंज यहां पर हर का परिमाई करण कर सकते हैं जब हर का परिमाई करण करेंगे तो क्या आएगा 30 इंटू रूट थीरी अपन में रूट थीरी यह कितने बर में जाएगा दस बर में जाएगा आपका राइट एंसर क्या हो जाएगा आपका राइट एंसर क्या होजाएगा तो टेन रूट थीरी इस दा करेक्ट एंसर आप लोग को सही हो जाएगा तो फ्रेंड्स ची ए वीडियो आप लोग को समझ में आ रहा होगा ठीक ना आई एक और कोशन्स को सुल्ब कर लेते हों सर तो आएए बच्चु देखते हैं एक कोशन्स आप लोग को क्या कर रहा है तो बच्चु आप लोग देख रहे हैं कोशन नूमबर फाइफ आप लोग देख रहे हैं क्या है कोशन नूमबर फाइफ है इसमें क्या बोला जा रहा बूमी से 60 मीटर की उचाई पर एक पतंग उड़ रही है, पतंग में लगी डोरी की अस्थाई रूप से बूमी एक बींदू से बांग दिया गया है, एक बींदू से क्या किया गया है, उसको बांग दिया गया है, तो बूमी के साथ डोरी का जो जुकाव है, वो कितने डिगरी का है, तो 60 डिगरी का है, तो यह मान कर कि डोरी कोई धीली नहीं है, तो डोरी की क्या करना है, आप लोगो को डोरी की लंबाई आप लोगो को फाइंड आउट करना है, तो आई हम सलूशन के साथ इसको सोल्व कर कहते हैं को सकते तो प्रेंट्स आपोग देख रहें एक बनाया गया मौग को समकून तिरभूज बनाया गया यह आप लोग को बराबर दिखाई दे रहा है जो इसका कूल और कितना डेरी है से और इसका जुर्ण जो शीज्ट डीगरी और इसका पतंग की जो उचाहिए, वो क्या है, 60 मीटर है, तो तिरबूज ए, बी, सी में, साइन 30 डिगरी, यानि कि साइन 60 डिगरी, आप लोग को मालूम है, फ्रेंज, कि साइन 60 डिगरी का मान क्या होता है, तो साइन जो 60 डिगरी का मान होता है, वो रूट 3 अपोन में क्या होता है, तो क्या हो जाएगा आप लोग को तिरियक एक मॉल्टिप्लाई कर देंगे, यहाँ पे- क्रोस मॉल्टिप्लिफिकेशन हो जाएगा, तो साइन 30 तीर्डिग्री, यानि कि, साइन छीक्टी डिकर्मिय तो 60 अपन में, यानि कि मुल्टिप्लाइ आप लोग करेंगे तो यहां पे आपडोग को मान निकल कर आएगा क्या आजाएगा एसी का मान क्या आजाएगा फ्रेंट्स जो यहसे का मान यहां पर क्या रहा है 120 अपान में रूट 3 और हर का परिमाई करन करते हैं तो फिरेंज कुट कर यहां पर आपनों को क्या आ रहा है जब हर का हम परिमाई करन करते हैं यहां पर की 120 अपान में क्या है रूट 3 और रूट 3 से उपर नीचे गुणा करने पो तो जब उपर नीचे गुणा होगा फ्रेंज तो यहां पर क्या हो जाएगा 120 रूट 3 अपवन में 3 हो जाएगा कितने बार में गया तो 4 बार में गया कितना चालीस रूट 3 चालीस इंटू रूट 3 मीटर इस दा करेक्ट एंसर तो आप लोगो को क्या हो जाएगा जो डोरी की कि उचाहिए वो कितना है डूरी की जो लंबाई है यह जो डूरी है फ्रेंज्स वो डूरी की जो लंबाई है वो क्या हाज जाएगा तो 40 इंटूरूट थीरी इस तब करेक्ट एंसर इतना बात आप लोगो समझ में आया हुआ तो फिंसी आज का जो सिसन रहा इसमें मैंने आ आप लोगो को ओवरवाल टोटल आप लोगो को कितना मैंने कोशन्स कराया फ्रेंज्स तो इसमें जो कोशन्स आप लोगो कराया टोटल ओवरवाल फाइफ क्या कराया मैंने फाइफ कोशन्स आप लोगो को सूल कराया क्या कराया आप लोगो को फाइफ कोशन्स वोल कराया तो आप लोगों को अच्छा जब लगा होगा वीडियो फ्रेंज तो क्या करें आप लोग अधिक से अधिक अधिक अपने ग्रूप में इसको सेर करें जो भी बिहार बोर्ड जो भी बच्चा बिहार बोर्ड क्या तो बिहार बोर्ड का क्या कर रहा है प्रेप्रेशन कर रहा ह वी आर बोर का क्या कर रहा है तो आप लोगों को प्रेप्रेशन कर रहा है यानि कि तयारी कर रहा है जो भी बच्चा उसके लिए अच्छा रहेगा फिर फोस्ट आप लोगों को एस सेशन मिल रहा है क्या मिल रहा है तो फिर फोस्ट एस सेशन आप लोगों को मिल रहा है तो इसको benefit उठाने देजिए दूसरों को भी और इसको आप लोग शेर करें अपनी ग्रूप में जो भी आप लोग कोईरी हैं तो आप लोग इस वीडियो के comment में जा करके आप लोग क्या कर सकते हैं comment छोड़ सकते हैं जो भी related आप को पुछना है पीडियर चाहिए नोट चाहिए तो आप लोग कोंटेक्ट कर सकते हैं मेरा नंबर है वासट जीरू एक तालीस ची आलीस पानसोग साथ क्या है ची आलीस पानसोग साथ कि इस नंबर पर आप लोग वाट्शाप कर सकते हैं तो बाई बाई टेक कियर लब भी ओल गाईज